इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है और ये बिल्कुल बाजार जैसी सॉफ्ट बनी है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं नारियल की बर्फी। इसके लिए हम लेंगे एक कप नारियल का बूरा, एक कप मिल्क पाउडर, आधा कप पिसी हुई चीनी, आधा कप मलाई, थोड़े से चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट और 25 ग्राम के आसपास बटर। साथ में थोड़ा सा फूड कलर हम लेंगे। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे बटर। बटर को थोड़ा सा मेल्ट करेंगे। बटर मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे मलाई। मलाई को इसमें मिक्स करेंगे और अब इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। इसको लो फ्लेम पे हमें अच्छे से भुनना है। इसको हमने भुन लिया है। ये देखिए, ये इतना ही रहना चाहिए, ज्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम मिलाएंगे नारियल का बूरा। सारा मिक्स करने के बाद पिसी हुई चीनी इसमें हम मिलाएंगे। चीनी को अच्छे से मिला लिया है। अब इसको लगभग दो से तीन मिनट तक हम भुनेंगे, जब तक ये घी ना छोड़ दे। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें ये चिपक जाएगा और फिर जले की स्मेल आएगी। इसको रोकना नहीं है, हमें लगातार चलाना है। ये अच्छे से भुन गया है। देखिए तला भी छोड़ने लग गया है। अब इसमें एक चम्मच दूध में थोड़ा सा फूड कलर मिला के हम इसमें मिला देंगे और साथ में इसमें थोड़े से जो हमने ड्राई फ्रूट चॉप किए थे वो इसमें डाल देंगे। गैस को बंद कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर आपको समझ में नहीं आता है कि कैसे हम इसको चेक करें तो ऐसे थोड़ा सा लेकर इसको हम हाथ पे ऐसे गोला बना के देखेंगे। अगर इसके लड्डू बन जाते हैं तो मतलब ये कुक हो गया है। ये हमने गैस से कढ़ाई को उतार लिया है। अब हम इसको जमाएंगे। इसके लिए हम फ्लैट बर्तन लेंगे। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, स्टील का, प्लास्टिक का, जो भी आपके पास हो, फ्लैट। कोई नॉर्मल प्लेट भी आप यूज कर सकते हैं। इसको हम सबसे पहले घी से ग्रीस करेंगे। चारों तरफ से हमें अच्छे से घी लगाना है। अब इसमें ये मिक्स हम निकाल देंगे। इसको अच्छे से हम फ्लैट कर देंगे। ये मैंने अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा बादाम गार्निश करेंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं।
और इसको हम किसी भी कटोरी की हेल्प से ऐसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे, इससे ये बिल्कुल फ्लैट भी हो जाएगा और जो हमने ड्राई फ्रूट ऊपर से लगाए हैं वो भी सेट हो जाएंगे। इस तरह से चारों तरफ से दबा दीजिए अच्छे से। ये कटोरी से मैंने अच्छे से फ्लैट कर दिया है। अब हम इसको आधे से पौन घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। ये अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसको कट करेंगे। मैं इसको पिज्जा कटर से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो चाकू से भी कट कर सकते हैं, लेकिन अगर हम पिज्जा कटर से काटते हैं तो ये बहुत आसानी से कट जाती है। ये सभी अच्छे से कट हो गई है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, आसानी से इसके पीस निकल रहे हैं। इसी तरह से मैं सारे पीस निकाल लूंगी। ये बर्फी मैंने कट कर ली है। इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है और ये बिल्कुल बाजार जैसी सॉफ्ट बनी है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.